उज्य संत जन अपने अपने छेत्र के नेत्रुत्व देने वाले सभी उपस्तित महानुभाव रामज सो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सब की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ और इनन्दन करता हूँ इस उसर पर पधारे राश्टिय स्यम सिवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवत जी का अन्य समागत अतितियों और महानभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनन्दन करता हूँ प्रवुरामलला के भव्य दिव्य और नब्य धामे बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई पांच सो वर्सों के लंबे अंतराल के उपरांथ आज के इस चर्चिर प्रतिक्सित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी है क्यों ये ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिल लाए है मन भावुक है भाविबोर है भाविवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज इस एतियासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मारग सिर्राम जनभूमी की ओर आ रहा है हर मन में राम नाम है हर आंक हरस और संतोस के आंसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए हैं आज रगु नंदन रागो राम लला हमारे हिर्दय के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगासन पर विराज रहे हैं आज हर राम भक्त के हिर्दय में प्रसंता है गर्व है और संतोष के भाव है आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई दर्जनों पीडियां अधुरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तो प्रतिक्सा और संघर्ष का करम सतत जारी रहा सिराम जनभू में संभवत्व विश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य की जनमस्तली पर मंदिर निर्मान के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्धति से उपर उठकर के, राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वसुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा प्रफुलित है, इस बाद से कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्ध के लिए, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंद्र मोधी जी का हिरदै से आभार और अभिनन्दन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई कि अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्मिधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं और लौकिक छवी है हमारे प्रभु की बिल्कुल ऐसे ही जैसे तुलसी दास जी ने कहा कि नवा कंज लोचन, कंज मुख, कर कंज पद कंजारुणम, धन्य है वसिल्पी जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है बिचारों और भावनाओं की बिल्लता के बीच मुझे पूझे संतों और अपनी गुरु परंपरा का पूर्णे स्मरण हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीम संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू में अपनी आहुति दे चुकी है उनकी पावन इस मृतियों को मैं यहाँ पर कोटी कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विस्वास की परिक्सा का काल रहा बलके संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धुवा है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौबिवान को देख अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीडी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे है और उससे भी बड़भागी हैं वो जिनोंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे है जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित प्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिद होती रही चोटिल होती रही किंतुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है और भारती समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखिए पुरी दुनिया अयोध्या के वैभाव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने कौतुर है आज अयोध्या में त्रिता युगीन वैभा उतर आया है दिख रहा है या धर्मनगरी विश्व की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में प्रतिष्ठित हो रही है पुरा विश्व दिब्वे और भब्वे योध्या का साकसातकार कर रहा है आज जिस सुन्योची त्यम्तीब्र कति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है वा प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सक्ते और दूर दृस्ता के बिना संभो नहीं था कुछ और से पहले एक कल्पना से परे था कि अयोध्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या आयुस्मान अयोध्या स्वच्च अयोध्या सक्सम अयोध्या सुरम्य अयोध्या सुगम्य अयोध्या दिव्य अयोध्या और भव्ययोध्या की रूपे पुन्डधार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी, नया घाड, गुपतार घाड, ब्रम्म कुंड, भरत कुंड, सूरज कुंड, विभिन कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रख रखाओं के कारे हो रहे हैं रामेण परंपरा की कल्चर में पिंक कराई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेण वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भवुस्यकी जर्रुतों को देखते हुए आधनिक पैमाने के अंसार सभी नगरिये सुप्धाएं भी विक्सित हो रही है इस मोक्सदाइनी नगरि को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पुरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों संतों प्रेटकों सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और इसे अग्रसर किया जा रहा है यह एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है यह उस विश्वास की विजय है जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन्द मेंगिकार किया गया है यह लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है भारत के गौरव की पुनरप्रतिष्टा है अयोध्या का दिव्य दिपोट्सो नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है और स्री राम लिला की पुनरप्रतिष्टा का समारो भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को समरस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है सिर्राम जन्भुई मंदिर की अस्तापना भारत के सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुष्थान है यह राष्ट मंदिर है मिसंदे सिर्राम लिला विग्रह की प्रांट प्रतिष्था राष्ट ये गौरव का एक एथ्यासिक अउसर है निश्चिंत रहिए प्रवराम की किर्पा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कोई बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गडा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अब इतो यहां दिपोटसो रामोटसो और यहां की गलियों में इसी राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुझाए मान होंगी क्योंकि अबद पुरी का मैं राम लला का विराजना राम राज्य की स्थापना की उद्गोशना भी है राम राज्य बैठे तिर लोका हरसित भये गये सब सोका रामराज्य भेदभाव रहित समरत समाज का दियोतक है और हमारे सश्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जन्भुई मंदिर के स्वपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों, अभियंताओं, सिल्पियों और सिर्राम जन्भुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादी कारियों को हिर्दै से धन्यबाद, पुना आप सभी को राम लला के विराजने की इस एथियासिक पूर्ण घड़ी की बधाई आदरिये प्रधान मंत्री जी, आदरिये सरसंग चालक जी, माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महान भावों का में एक बार फिर से हिर्दै से स्वागत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरवजों ने लिया था उसकी सिद्धी की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चणों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश्वासियों को आज की स्रामत्सो के उसर पर कोटी कोटी बधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बाणी को बिराम देता हूँ जैजे सिताराम